अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Learning with Xee. आज मैं आपके साथ virtualuniversity का course history of English language code ENG501 को सारे लेक्चर्स को डिस्कस करूँगी। जितना हो सकेगा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली इसमें हम लोगों ने इंग्लिश लैंग्वेज की हिस्ट्री पढ़नी है कि इंग्लिश लैंग्वेज कब जो है उसका ओरिजिन कब था, उसके फंक्शंस क्या हैं लैंग्वेज के, और हम देखेंगे कि यहाँ पे जो है हिस्ट्री इसकी देखेंगे और देखेंगे कि हम लोग क्यों ये स्टडी करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज हमारी आज की लाइफ में। जैसे आपने देखा होगा कि इंग्लिश लैंग्वेज कितनी इंपॉर्टेंट हो गई है, तो वो क्यों इतनी इंपॉर्टेंट हो गई है। तो यहाँ पे जो लेसन्स हैं वन बाय वन करके इनको डिस्कस करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ऑल्सो शेयर करें, ताकि आपके पास जो बाकी की वीडियोस हैं इस कोर्स की और वो आपके पास आती रहें। तो लेसन नंबर वन है Introduction to Language. इसमें हमने बेसिकली देखना है कि what is language, language क्या है, लैंग्वेज क्या होती है। तो लैंग्वेज क्या होती है, जो हम लोग आपस में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करने के लिए जो चीज़ यूज़ करते हैं उसको हम लैंग्वेज कहते हैं। ठीक है, हर एक पर्सन की, हर एक कल्चर में जो रहते हैं लोग, हर एक जो कंट्री के लोग हैं, जो सिटीज़ के लोग हैं इवन, उन सब की अपनी डिफरेंट लैंग्वेज होती है। ठीक है, और वो अपने तरीके से उस लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली लैंग्वेज जो है वो ये है। लैंग्वेज और स्पोकन फॉर्म में भी होती है और रिटन फॉर्म में भी होती है। रिटन में हम लोग जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं वो हम लोग अपनी जो है वो कल्चर की बेस पे यूज़ करते हैं। ठीक है, जो हमारे कल्चर में यूज़ हो रही होती है, जैसे इंग्लिश है, हमने एग्ज़ाम्स में अगर कोई पेपर के लिए गए हैं तो हम लोग इंग्लिश को यूज़ करेंगे अपने पेपर्स में। ठीक है, अब वहाँ पे हम लोग उर्दू तो नहीं यूज़ कर सकते, तो हम लोग इंग्लिश को यूज़ करेंगे क्योंकि वो हमारे कल्चर में यूज़ होती है। और अगर हम लोगों ने किसी से मैसेज पे चैट करनी है तो हम लोग जो है वो उर्दू में लैंग्वेज यूज़ करते हैं मोस्टली। ठीक है, उसके बाद जब हम लोग घर में होते हैं या हम अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ या अपने घर की फैमिली के साथ यूज़ करते हैं तो वो हम लोग उर्दू यूज़ करते हैं। तो लैंग्वेज जो है वो स्पोकन फॉर्म में भी होती है और रिटन फॉर्म में भी होती है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि language is a method of human communication. ये ह्यूमंस ही हैं जो कम्युनिकेशन करते हैं एक दूसरे के साथ, तो उसको हम लोग लैंग्वेज कहते हैं। और ये स्पोकन भी होती है और रिटन भी होती है। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं फ़ीचर्स ऑफ लैंग्वेज। फ़ीचर्स कह लें या प्रॉपर्टीज़ ऑफ लैंग्वेज कह लें। अगर आपको पेपर में, एग्ज़ाम में अगर आ जाता है प्रॉपर्टीज़ ऑफ लैंग्वेज तो आपने घबराना नहीं है, वो असल में फ़ीचर्स ऑफ लैंग्वेज ही आपसे पूछ रहे हैं। तो फ़ीचर्स इसके जो हैं वो one by one by one करके हम लोग डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे जो है वो पहला है डिस्प्लेसमेंट।
अब यहाँ पे जो बेसिकली हमने सबसे पहले सीखा है कि लैंग्वेज किसको कहते हैं, आपस में जो हम कम्युनिकेशन करते हैं उसको हम लैंग्वेज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद फ़ीचर्स हम लोग देख रहे हैं। सबसे पहले डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट मीन्स कि हम लोग इसमें अपनी पास्ट की या फ्यूचर की कोई स्टोरी अगर हम दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ, कि हमारे साथ पास्ट में ये हुआ था, ठीक है, या फिर हम अपने फ्यूचर का अपना प्लान बताते हैं कि हमने फ्यूचर में इस तरह से सोचा है कि हम करेंगे अपने फ्यूचर को लेके, ठीक है, तो हम लोग वो बेसिकली डिस्प्लेसमेंट वाली लैंग्वेज को यूज़ कर रहे हैं। डिस्प्लेसमेंट वाली लैंग्वेज जो है वो आपकी पास्ट चीज़ों से रिलेटेड हो सकती है, आप पास्ट की थिंग्स हो सकती हैं, इवेंट्स हो सकते हैं, ठीक है, या फिर वो कोई फ्यूचर का इवेंट हो सकता है, तो उसको हम लोग डिस्प्लेसमेंट में लिखते हैं। सेकंड हमारे पास है आर्बिट्रेरीनेस। आर्बिट्रेरीनेस देखते हैं सबसे सेकंड जो प्रॉपर्टी है, there is no connection between a word और इट्स मीनिंग। अब इसका क्या मतलब है कि इसमें जो है वो वर्ड का जो मीनिंग होता है, वर्ड जो है वो डिफरेंट लैंग्वेज होती है उसकी, और जो मीनिंग होता है वो उसकी डिफरेंट लैंग्वेज होती है, ठीक है। लाइक ये कि हम प्रोनाउंसिएशन इसकी डिफरेंट तरीके से करते हैं, उसका अपना मतलब है, उसका अपना मतलब है, इनका कोई आपस में कनेक्शन नहीं है। तो यहाँ पे जो है बेसिकली यही बताया जा रहा है कि वर्ड जो है वो वर्ड चेंज हो जाते हैं जब, ठीक है, एक दूसरे के साथ, तो उनकी लैंग्वेज जो होती है वो डिफरेंट हो जाती है, ठीक है, और अगर मीनिंग चेंज हो जाता है तो उनकी लैंग्वेज जो होती है वो डिफरेंट हो जाती है। तो बेसिकली इसमें यही बात हो रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं आपको कहती हूँ डॉग, तो डॉग जो है वो इंग्लिश में हम लोग उसको डॉग कहते हैं, ठीक है, लेकिन उर्दू में जो है उसका मतलब जो होता है वो कुत्ता होता है। तो इसी तरह चाइनीज़ में डॉग को कुछ और कहेंगे और जापानीज़ में हम डॉग को कुछ और कहेंगे, ठीक है। तो हर एक पर्सन का, हर एक कल्चर का, हर एक कंट्री का अपनी एक लैंग्वेज बनाई हुई होती है और वो उनके वर्ड भी चेंज होते हैं, उनके मीनिंग भी चेंज होते हैं। थर्ड है हमारे पास प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी मीन्स कि इसमें हम लोग वर्ड्स, नए वर्ड्स की प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, हम लोग नए वर्ड जो हैं वो इन्वेंट करते हैं। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं, an ability to make word and combine to show expression. इसमें हम लोग नए वर्ड जो हैं वो बनाते हैं और उनको कंबाइन करते हैं दूसरे नए वर्ड्स के साथ, ठीक है, कि अगर हम लोग सेंटेंस बना रहे हैं तो हम डिफरेंट वर्ड्स को यूज़ करते हैं, डिफरेंट वर्ड्स उसमें बनाते हैं और अपना एक्सप्रेशन जो है, जो बात हम कहना चाह रहे हैं हम उसको शो करवाते हैं, ठीक है। जैसे एनिमल्स हैं अगर, तो वो अपनी लैंग्वेज उनकी क्या होती है कि वो अपने सिग्नल्स उन्होंने ऐसे रखे होते हैं, वो सिग्नल्स दे दे के अपने जो बात है वो समझाते हैं दूसरे पर, अपने एनिमल्स को, ठीक है। तो जो ह्यूमंस हैं वो अपने वर्ड्स इन्वेंट करते हैं, नए वर्ड्स बनाते हैं और कंबाइन करते हैं उन वर्ड्स को, फिर एक एक्सप्रेशन, एक कह लें कि आप एक सेंटेंस बना लेते हैं जो क्या आपकी शो करता है, आपकी बात को समझाता है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ है कल्चरल ट्रांसमिशन। कल्चरल ट्रांसमिशन क्या होता है कि इसमें हम लोग जब एक नया बच्चा जो है वो एक न्यू बॉर्न बेबी जो है वो पैदा होता है तो वो लैंग्वेज किससे सीखता है, कल्चर से सीखता है और सोसाइटी से सीखता है। अपने पेरेंट्स से वो या अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर अपनी फैमिली मेम्बर्स से वो अपनी लैंग्वेज नहीं सीखता है, वो कल्चर की जो लैंग्वेज होती है वो उसी को अडॉप्ट करता है, ठीक है। जो सोसाइटी में लैंग्वेज बोली जाती है वही वो अडॉप्ट करता है। तो cultural transmission is that. Fifth पे है डुअलिटी। डुअलिटी मीन्स कि आपका जो means availability of written and spoken of human language. अब यहाँ पे जो डुअलिटी मीन्स, ड्यूल मतलब टू, ह्यूमंस के पास इतनी जो है वो होती है एबिलिटी कि वो रिटन भी लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं और स्पोकन फॉर्म में भी लैंग्वेज को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे एनिमल्स हैं उनके पास ड्यूअलिटी नहीं है, वो सिर्फ स्पोकन फॉर्म में ही अपनी बात को कन्वे कर सकते हैं, अपने एक्सप्रेशंस को शो कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये बात हो रही है कि ह्यूमंस के पास जो है वो स्पोकन फॉर्म में भी लैंग्वेज को यूज़ करने का वो कर सकते हैं और रिटन फॉर्म में भी वो अपनी लैंग्वेज, अपने एक्सप्रेशंस को शो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद elements that make a language. अब यहाँ पे हम लोगों ने एलिमेंट्स देखने हैं कि कौन कौन से एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पे जो है फर्स्ट है वर्ड्स। हम लोग जब आ, क्या कहते हैं अपने वर्ड्स जनरेट करते हैं, नए नए वर्ड इन्वेंट करते हैं, ठीक है, तो बेसिकली उसमें हम लोग वर्ड्स को वर्ड्स को प्रोडक्ट कर रहे होते हैं, वर्ड्स को नए नए वर्ड्स को बना रहे होते हैं, ठीक है। उसमें हम लोग लैंग्वेज में हमारे पास क्या आ जाता है, एक वर्ड्स आ जाते हैं, हम अपने वर्ड्स के थ्रू अपने एक्सप्रेशंस को शो करते हैं, ठीक है। हमारे पास अगर वर्ड्स ही नहीं होंगे तो हम अपने एक्सप्रेशंस को किस तरह से शो कर सकते हैं नेक्स्ट पर्सन को, ठीक है। तो फर्स्ट पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है लैंग्वेज में वो हमारे वर्ड्स हैं, और हमने क्या बात, किस तरह का एक्सप्रेशन किस तरह से शो करना है वो भी वर्ड्स के थ्रू ही हो सकता है। सेकंड पे है ग्रामर। ग्रामर अगर हमारी करेक्ट होगी, हमारी ग्रामर जो है वो ठीक होगी, तो हम लोग अपना जो मैसेज है वो ठीक तरह से प्रॉपर वे में कन्वे कर पाएंगे। अगर हमारा जो है ग्रामर ही ठीक नहीं है तो फिर हम लोग अपनी बात जो है वो कैसे समझा सकते हैं, अपने एक्सप्रेशंस किस तरह से शो कर सकते हैं। आपकी ग्रामर जो होती है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है लैंग्वेज में। अगर आपकी ग्रामर इधर से उधर हो गई है या फिर आपने कोई फॉल्स ग्रामर, कोई फॉल्स चीज़ आपने ऐड कर दी है अपने सेंटेंस में, अपने वर्ड्स में, तो आपका जो एक्सप्रेशन है, जो बात आप समझाना चाह रहे हैं उसका मीनिंग ही डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। तो ग्रामर भी इम्पॉर्टेंट है। थर्ड पे है स्पीच एंड राइटिंग। स्पीच का मीन्स ये है कि आपने अपनी जो भी चीज़ आपने बोलनी है, जो वर्ड्स का आपने चूज़ करने हैं वो आपके प्रॉपर होने चाहिए ताकि आपका मैसेज जो है, जो आपके एक्सप्रेशंस हैं वो सही तौर पे सेकंड पर्सन को शो हो जाए, ठीक है। राइटिंग भी अगर आप कर रहे हैं तो आपने राइटिंग में भी इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि आप अपनी राइटिंग से एक्सप्रेस कर सकें।
कि आपका कहने का क्या मतलब है, ठीक है। टॉपिक फोर है birth and language of a life of a language. अब इसमें हम लोगों ने क्या देखना है कि ये बर्थ कैसे हुई और इसकी लाइफ क्या है लैंग्वेज की। तो यहाँ पे जो लैंग्वेज की बर्थ है और लाइफ है वो किसी ने भी एग्जैक्टली नहीं बताया कि इस डेट पे जो है वो लैंग्वेज बर्थ में आई है या फिर उसकी लाइफ का ये सीन है, ठीक है। उन्होंने प्रॉपर वे में यहाँ पे लैंग्वेज को नहीं बताया कि मतलब कब उसकी बर्थ क्या है, ठीक है। तो टाइम टू टाइम ये चेंज हो रही थी लैंग्वेज, ठीक है। हर किसी कल्चर की जो थी वो लैंग्वेज स्टार्ट में कोई और थी, फिर जैसे जैसे टाइम जो है वो गुज़रता जा रहा था तो लैंग्वेज भी उसके साथ साथ चेंज होती जा रही थी। अब जैसे मैंने आपको बताया है कि पहले भी जैसे मैंने आपको बताया कि लैंग्वेज जो है वो हर एक पर्सन की डिफरेंट होती है, ठीक है। आपके घर में जो है वो डिफरेंट लैंग्वेज बोली जाती हैं, ठीक है। किसी के घर में उर्दू बोली जाती है, किसी के घर में पंजाबी बोली जाती है, किसी के घर में इंग्लिश बोली जाती है। तो इसी तरह हर कल्चर की भी अपनी एक लैंग्वेज होती है। चाइनीज़ जो कंट्री है उनकी अपनी लैंग्वेज है, ठीक है। और जो है अमेरिकन में, अमेरिका में अपनी एक इंग्लिश बोली जाती है, ठीक है। और कनाडा में अपनी इंग्लिश बोली जाती है। तो इंग्लिश के भी आगे डिफरेंट ब्रांचेज़ हैं जो हर एक कल्चर की, हर एक कंट्री की, हर एक सिटी की, हर इवन हर एक पर्सन की भी डिफरेंट एक लैंग्वेज है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने सिर्फ बेसिकली आपने ये डिस्कस करना है कि लैंग्वेज जो है वो नहीं प्रॉपरली बताया गया कि लैंग्वेज जो है वो कब उसकी बर्थ थी और उसकी लाइफ का सीन नहीं है प्रॉपर, ठीक है। उसका ओरिजिन कह लें कि आपको प्रॉपर वे में नहीं बताया गया। सेकंड पे ये मैंने आपको बताया है कि लैंग्वेज जो है वो टाइम टू टाइम चेंज हो जाती है। जैसे हमारी जो हिस्ट्री की लैंग्वेज है वो डिफरेंट है हमारी अब की मॉडर्न टाइम की लैंग्वेज से, ठीक है। तो जो हिस्ट्री वाली लैंग्वेज थी वो चेंज हो गई है, कन्वर्ट हो गई है न्यू मॉडर्न लैंग्वेज में, ठीक है। तो यहाँ पे आपने बेसिकली ओवरऑल ये बात करनी है कि हर एक लैंग्वेज की, अब हर एक पर्सन की, हर एक कल्चर की अपनी एक लैंग्वेज है, ठीक। उसके बाद जो है वो या तो ओल्ड लैंग्वेज जो थी वो या तो चेंज हो गई है न्यू लैंग्वेज में या फिर वो फिनिश हो गई है। तो यहाँ पे बेसिकली उन्होंने इस पूरे पैराग्राफ में ये सब बताया है। उसके बाद आते हैं growth and death of a language पे, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली जो हमारी लैंग्वेज है वो ग्रो हो गई है, ठीक है। ग्रो कौन सी लैंग्वेज हुई है, जो मॉडर्न लैंग्वेज है, जो अब की लैंग्वेज है वो ग्रो हो गई है। और जो हमारी ओल्ड लैंग्वेज थी, जो हमारी हिस्ट्री की लैंग्वेज थी, वो हमारी उसकी डेथ हो गई है। डेथ मीन्स कि ये कि हम आ, उसको यूज़ करना छोड़ गए हैं, हम उसे यूज़ नहीं करते। यहाँ पे अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ कि ऐसा होता है कि हम लोग अपनी जो कंट्री है उसको छोड़ के हमने अमेरिका में शिफ्ट कर ली है, ठीक है। तो आ, किसी पर्सन ने अमेरिका में शिफ्ट कर लिया और वो अपनी लैंग्वेज को छोड़ दिया है, उसने वो यूज़ नहीं करता। हमारी क्या लैंग्वेज है कि हम लोग मोस्टली यहाँ पे उर्दू बोलते हैं, तो हमने उर्दू को छोड़ के इंग्लिश लैंग्वेज को अडॉप्ट कर लिया और अपनी जो उर्दू लैंग्वेज है उसको ख़त्म कर दिया। तो इट्स मीन जो हम लोगों ने उर्दू लैंग्वेज ख़त्म की है अपनी, वो है डेथ ऑफ अ लैंग्वेज, कि हम लोग उसे यूज़ नहीं करते। हम किसी लैंग्वेज को अगर यूज़ नहीं करते तो हम उसको क्या कहते हैं, डेथ ऑफ अ लैंग्वेज। अगर हम लोगों ने चूज़ कौन सी कर ली है लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज को चूज़ किया, तो वो जो है वो ग्रो ऑफ अ लैंग्वेज होगी, ठीक है। क्योंकि हम लोग यहाँ पे इसकी बेस्ट एग्जांपल भी यही है कि हम लोग जैसे टाइम चेंज हो रहा है तो हम लोगों ने भी अपने यहाँ पे पाकिस्तान में ज़्यादातर इंग्लिश जो है वो उसको इम्पोर्टेंस देना शुरू कर दिया, तो इंग्लिश का जो है वो ग्रो होना शुरू हो गई है हमारी कल्चर्स में डिफरेंट, ठीक है। तो और जो हमारी उर्दू लैंग्वेज थी या पंजाबी लैंग्वेज थी वो हमारी जो है उसकी डेथ हो गई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं हम लेसन नंबर टू की तरफ। What do we study in the history of a language, origin of a language. अब यहाँ पे अगेन वही कि we simply don't know how language originated, means ये कि हम लोगों को नहीं पता है। मैं यहाँ पे टेक्स्ट की जो लाइंस हैं वो आपको एज इट इज़ पढ़ के नहीं सुना रही, मैं आपको उर्दू में कॉन्सेप्ट शेयर कर रही हूँ ताकि आपको कुछ याद रहे। तो ओरिजिन ऑफ अ लैंग्वेज जैसे मैंने आपको पहले बताया birth of birth and origin में कि सॉरी बर्थ एंड लाइफ में कि जो है वो लैंग्वेज प्रॉपर वे में नहीं पता है कि कब ओरिजिन उसका हुआ था, ठीक है, कोई भी इस बात को नहीं जानता है। तो यहाँ पे जो है वो यहाँ पे उन्होंने थोड़ा बहुत बताया है कि आपको जो नंबर्स में चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो बेसिकली उनका ये मतलब है कि लैंग्वेज जो थी वो पहली बार एक लाख या फिर पचास लाख पहले जो थी वो सबसे पहले बोली गई थी, ठीक है। आप यहाँ पे ये थोड़ा सा उन्होंने ना अपना आइडिया दिया है कि आप वन लाख या फिफ्टी लाख पहले जो है वो लैंग्वेज को सबसे पहले यूज़ किया गया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है ओरिजिन में आपने बेसिकली ये बताना है कि और प्रॉपर वे में नहीं पता है कि कब उसका ओरिजिन था, और फिर आपने बताना है कि ये जो थी वन या फिर फिफ्टी लैक्स पहले जो थी वो सबसे पहले यूज़ हुई थी, ठीक है। उसके बाद थर्ड पे यहाँ पे आप लोगों ने थ्योरीज़ को डिस्कस करना है। ये जो आप नेम देख रहे होंगे, divine, natural sound, social interaction, the physical adaptation, तो ये बेसिकली जो है वो लैंग्वेज की थ्योरीज़ हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करने लगी हूँ कि अगर आपको पूछा जाए पेपर में कि थ्योरीज़ ऑफ लैंग्वेज, तो आपने इन सबको डिस्कस करना है, ठीक है। तो सबसे पहले है डिवाइन।
डिवाइन मीन्स के आप कह लें कि नेक जो होते हैं ना कि नेक लोग, ठीक है, तो वो आप यहाँ से गेस कर सकते हैं कि डिवाइन, अगर डिवाइन लैंग्वेज की बात हो रही है तो यहाँ पे कोई जो है वो गॉड से रिलेटेड ही कम्युनिकेशन है, ये गॉड से रिलेटेड ही कुछ मटेरियल है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि आपने किस तरह से याद रखना है इनको। तो डिवाइन ये चीज़ शो कर रही है। तो इसमें बेसिकली क्या उन्होंने बताया कि लैंग्वेज जो थी वो सबसे पहले हमारे जो पहले इंसान हैं वो एडम है। तो एडम ने जो सबसे पहले जो चीज़ों के नाम रखे थे या नाम लिए थे चीज़ों के, या उन्होंने उस वक्त में कोई नाम रखे होंगे या कोई चीज़, कोई भी चीज़ थी, जैसे मतलब कि टेबल है या कोई बेड है, उसका नाम उन्होंने जो भी लिया था या जो रखा था उसको हमने एज़ it is change नहीं किया, उसको एज़ it is हम लोगों ने वो ही रख दिया, ठीक है। तो सबसे पहली जो लैंग्वेज थी वो इस तरह से वो कह रहे हैं कि यूज़ हुई थी लैंग्वेज, ठीक है। सबसे पहले एडम ने, इन शॉर्ट के सबसे पहली लैंग्वेज जो थी वो एडम ने यूज़ की थी, और वो किस तरह से यूज़ की थी कि उन लोगों ने उन्होंने अपनी जो चीज़ें थी उनको जो जो नाम दिए उन्हीं को वो मतलब अभी तक स्टिल वो वही नाम है, ठीक है। तो ये किसने कहा कि अकॉर्डिंग टू जेनेसिस, जेनेसिस के अकॉर्डिंग के मुताबिक के डिवाइन में क्या आएगा कि एडम ने जो जो नाम रखे वो वही थे, ठीक है। सेकंड पे है दी नेचुरल साउंड सोर्स। अब यहाँ पे नेचुरल साउंड सोर्स है, इसमें थ्योरी आती है बाउ वाओ की। बाउ वाओ का क्या मतलब है कि इसमें मीन्स के नेचुरल साउंड, यहाँ पे साउंड्स आते हैं जो हमारी चीज़ें थी, जैसे आ, जैसे हम कहते हैं आउच, वाओ, मतलब इस तरह के जो हम साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं एक चीज़ को देख के, जैसे रेन हो रही है बाहर तो हम लोग कहते हैं वाओ, ठीक है। या फिर हम लोगों को कोई आ, मतलब कि सुई चुभ गई है तो हम लोग कहते हैं आउच, ठीक है। तो हम लोगों की जो आउच थी या वाओ था, तो ये जो है वो बेसिकली नेचुरल साउंड हमारी प्रोड्यूस हो रही है। तो सबसे पहले वो कह रहे हैं कि लैंग्वेज इस तरह से यूज़ हुई थी कि हम लोगों ने साउंड्स के थ्रू फिर वर्ड्स को नाम रख दिए थे, ठीक है। जिस तरह हम लोग आउच कहते हैं, जिस तरह हम वाओ कहते हैं, तो ये इस तरह से हम लोगों ने चीज़ों के नाम रख दिए। थर्ड पे है the social interaction source. Social interaction source का मतलब है, तो यहाँ पे जो है वो है कि जो आपकी सोसाइटी में दो लोगों की या इससे ज़्यादा लोगों की इंटरेक्शन है उसको हम सोशल इंटरेक्शन सोर्स में कहते हैं। कि जैसे पहले वक्तों में जो लोग थे वो काम करते थे आपस में, जो कम्युनिकेट उनको करना पड़ता था अपनी बात कोई कन्वे करने के लिए, अपने एक्सप्रेशंस को शो करने के लिए, वो किसी सेकंड पर्सन से कोई बात कहना चाह रहे हैं, कुछ कहना है उन्हें, तो वो जो फर्स्ट पे जो उन्होंने चीज़ यूज़ की वो लैंग्वेज उन्होंने तब यूज़ की, ठीक है। सोशल सोशल इंटरेक्शन में आपकी सोशल इंटरेक्शन आती है कि आपने सोसाइटी के पर्सनस के साथ सबसे पहले जो है वो कम्युनिकेट किया है, ठीक है, लैंग्वेज के थ्रू।
Physical adaptation source, physical adaptation का मतलब है कि जो पर्सन था वो चेंज हो गया। लाइक उसके जो टीथ थे, उसका माउथ था, ठीक है, उसकी जो टंग थी, ठीक है, इस तरह की जो चीज़ें थी ना, उसकी लिप्स थे, वो उसकी चेंज हो गए, ठीक है। जैसे जैसे टाइम गुजरा वो चेंज होते गए और फिर इस तरह से इंसान ने जो है इन चेंजमेंट के थ्रू बोलना सीखा, उसको लैंग्वेज का पता चला, उसने लैंग्वेज को यूज़ किया। तो फ़िज़िकल अडेप्टेशन में आपकी फ़िज़िकल जो चीज़ें हैं वो आती हैं, ठीक है। Tool making source, tool making source का क्या मतलब है कि जो अर्ली टाइम था, जो पहले का टाइम था, जो हमारी हिस्ट्री का टाइम है, वहाँ पे जो लोग थे वो बिज़ी होते थे काम करने में, ठीक है, उनके हाथ में टूल्स होते थे। टूल मेकिंग मीन्स कि यहाँ पे वो टूल बनाने में या टूल को यूज़ करने में वो बिज़ी होते थे। तो उनके पास जो है वो मतलब कि अपना इशारों में एक्सप्रेशंस को शो करने का, उनको सिग्नल्स के थ्रू अपनी लैंग्वेज या अपनी बात समझाने का उनको नहीं पता था। तो वो जो थे वो इस तरह के कोई वर्ड्स को यूज़ करते थे जिसकी वजह से जो थी वो लैंग्वेज सबसे पहले यूज़ की गई। तो यहाँ पे जो बेसिकली है वो वन बाय वन करके उन्होंने बताया है कि किस तरह से लैंग्वेज जो है वो फ़र्स्ट टाइम यूज़ की गई, किस तरह से हर एक पर्सन ने ना थ्योरीज दे के अपनी जो लैंग्वेज है उसको शो किया है कि लैंग्वेज किस तरह से सबसे पहले जो है वो यूज़ की गई है। I hope कि आपको ये जो है बातें, जो थ्योरीज मैंने आपके साथ शेयर की हैं, आपको कॉन्सेप्ट देने की कोशिश की है, वो आपको समझ आई होगी, ठीक है। आप इनके नाम से जो है वो याद रख सकते हैं कि डिवाइन है तो ये गॉड से रिलेटेड है, ठीक है। नेचुरल साउंड है तो ये साउंड से रिलेटेड है। सोशल इंटरेक्शन है तो सोशल इंटरेक्शन मीन्स कि आपका जो सोसाइटी में इंटरेक्शन है दूसरे पर्सनस के साथ, इसमें वो आता ही है, ठीक है। फिज़िकल अडेप्टेशन का मीन्स कि आपकी फ़िज़िकल के जो पार्ट्स हैं, लिप्स, माउथ, टीथ, ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। टूल मेकिंग मीन्स कि आप टूल टूल्स का कोई प्रोसेस है, तो आप इस तरह से इसको याद रख सकते हैं। उसके बाद है family of a language, how does the family matter, family trees. तो यहाँ पे जो है हमारा आता है कि फैमिली ऑफ अ लैंग्वेज, हम लोग किस तरह से लैंग्वेज जो है वो जनरेट करते हैं, ठीक है। जब हम लोग पहले वक्त में थे, हमारी जो फैमिली मेम्बर थे जो ओल्ड हैं हमारे, ठीक है, ग्रैंडफादर हो गए या इनके भी आगे से मदर हो गई या इनके आगे से ग्रैंडफादर या मदर हो गई, तो हम लोग जो सबसे पहले दुनिया में आए थे, ठीक है, उन लोगों ने जो लैंग्वेज यूज़ की थी वो फिर टाइम टाइम से जब तक हम लोग हैं, हम हमने भी वही चीज़ जो लैंग्वेज वो यूज़ करते थे उनको चूज़ करके उनको अडॉप्ट किया, ठीक है, उनको हमने सीखा और हम लोग जो हैं वो अपना वही यूज़ करते हैं लैंग्वेज, ठीक है। थोड़े से एक्सेंट्स आपके डायलेक्ट जो हैं वो इसमें चेंज होते हैं, लेकिन आपकी जो लैंग्वेज है वो आपकी फैमिली की वही एक चलती हुई आ रही है जो आपकी लैंग्वेज है, ठीक है, वो आपकी चेंज नहीं हुई और ना वो चेंज हो सकती है, क्योंकि वो आपकी फैमिली से स्टार्ट से वो चलती भी आ रही है, उसमें कुछ चेंजमेंट हो सकती है।
उसमें वो फिनिश नहीं हो सकती, उसकी डेथ नहीं हो सकती। तो इसमें बेसिकली आपकी फैमिली की जो लैंग्वेज है, जो आपकी स्टार्ट से हिस्ट्री से चलती हुई आ रही है, उसको यहाँ पे आपने डिस्कस करना है। Stages in the development of the of a language. इसमें अब हम लोग स्टेजेस देखेंगे कि क्या लैंग्वेज को किस तरह से हम लोग अपना डेवलप कर सकते हैं। We can understand how language is born, grow, change and develop. ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसमें क्या आता है कि जो हमारी लैंग्वेज है वो विलेज के जो पर्सनस हैं, जो लोग हैं, पीपल्स हैं, उनकी लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट है। ठीक है, और जो हमारी यहाँ पे रूरल एरियाज़ में लैंग्वेज है वो डिफरेंट है। तो इसमें जो है वो स्टेजेस आती हैं बेसिकली कि हम लोगों की लैंग्वेज की कौन कौन सी स्टेजेस हैं कि हम लोग अपनी लैंग्वेज को चूज़ करते हैं। अब हमारे पास लेसन नंबर थ्री है basic terms related to language and language history. अब ये जो टर्म्स मैं आपको बताने लगी हूँ वो आप लोगों ने याद रखनी है, क्योंकि वो लिंग्विस्टिक्स या फिर वो इस पूरी चैप्टर में या पूरे कोर्स में वो आपको हेल्पफुल होंगी आपके लिए। ठीक है, तो उनकी डेफिनेशंस आप लोगों ने अच्छे तरीके से अपने माइंड में रखनी है। मैं इंग्लिश में भी बोलूँगी और आपको उर्दू में भी समझाऊँगी। तो सबसे पहली जो टर्म है वो हमारे पास है फिनोलॉजी। फिनोलॉजी का मतलब है कि यहाँ पे हमारे जो साउंड्स हैं, phonology is the study of how sounds are organized and used in natural languages. इसमें फिनोलॉजी में हमारे साउंड्स आते हैं, हम जो बात बोल रहे हैं, हम जो वर्ड प्रोनाउंस कर रहे हैं, हमारी जो प्रोनाउंसिएशन है, हम किस तरह से साउंड को प्रोड्यूस कर रहे हैं, किस तरह से साउंड को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं अपनी टंग के थ्रू, ठीक है, अपने लिप्स को किस तरह से मूव कर रहे हैं, जो साउंड किस तरह से निकल रही है हमारे माउथ से, उसको हम फिनोलॉजी में, उसको हम फिनोलॉजी कहते हैं। ठीक है, इसमें हमारे साउंड से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन होती है और हमारा यूज़ होता है साउंड का। उसमें हमारी पिच आ जाती है, ठीक है, स्ट्रेस आ जाता है, जंक्चर आ जाता है। मीन्स ये कि हम कौन से पॉइंट पे कौन से वर्ड को किस तरह से एम्फेसाइज़ कर रहे हैं, किस तरह से हाईलाइट कर रहे हैं, ठीक है, किस साउंड पे किस वर्ड पे हम स्ट्रेस दे रहे हैं, ठीक है, हमारी पिच जो है वो हाई है, लो है, किस तरह की है, जो साउंड से रिलेटेड मटेरियल है वो हमारा फिनोलॉजी में आता है बेसिकली। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे लिखा है कि कैट, अब कैट एक वर्ड है तो हम लोगों ने इसको किस तरह से साउंड प्रोनाउंस करना है कि कैट, तो कैट बेसिकली जो है वो हमारे सी का इसमें यूज़ हो रहा है। ठीक है, तो सी जो है वो तो नहीं हमारा क का वॉइस आउट।
अब जो है मॉर्फोलॉजी की मॉर्फीम जो है वो मॉर्फोलॉजी की मिनिमल यूनिट है। इसकी आगे से आप ये ज़्यादा डिटेल में लिख सकते हैं कि मॉर्फोलॉजी की टू टाइप्स हैं, एक इन्फ्लेक्शन मॉर्फोलॉजी है, एक डेरिवेशनल मॉर्फोलॉजी है। इन्फ्लेक्शन मॉर्फोलॉजी कहते हैं it study the way in which words vary, inflect, जिसमें जो वर्ड्स हैं वो वेरी होते हैं, चेंज होते हैं, ठीक है, और अपने आप एक्सप्रेशंस अपने सेंटेंसेस को शो करते हो, ठीक है। इसमें आपका सिंगुलर प्लूरल आता है और प्रेजेंट परफेक्ट आता है, ठीक है। जैसे आपका फॉर एग्जांपल मैन है तो मैन होगा, ऑक्स है तो ऑक्सन होगा। तो ये जो हम लोगों ने ऑक्स था और हमने ऑक्सन बना दिया है, तो ये नया वर्ड हमने जनरेट किया है, नया वर्ड फॉर्म किया है। तो डेरिवेशनल मॉर्फोलॉजी क्या होता है, जिसमें हमारी जो without reference to the grammatical rule, जिसमें हम रेफरेंस जो है वो नहीं देते हैं। फॉर एग्जांपल ड्रिंक है तो हम लोगों ने ड्रिंक एबल बना दिया, ड्रिंक के आगे एबल लगा दिया तो वो ड्रिंक एबल बन गया। तो ये जो एबल था वो हम लोगों ने नया वर्ड इन्वेंट किया है, नया वर्ड जो है वो बनाया है, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग कहेंगे तो मैं आपको मॉर्फोलॉजी, फोनोलॉजी, इन सब की डिटेल्ड वीडियो भी आपके साथ शेयर कर दूँगी, इनके नोट्स भी आपके साथ शेयर कर दूँगी, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, आपको इनके मतलब, इनकी डेफिनेशंस, इनकी एग्जांपल्स, हर चीज़, टाइप्स आपको इनकी आनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद सेमेंटिक्स है। सेमेंटिक्स कहते हैं कि आपकी जो लैंग्वेज है, कौन से वर्ड्स आपने जो फॉर्म कर लिए हैं, जो बना लिए हैं, उनके मीनिंग क्या हैं। It is a study of meaning in a language. इसमें हम लोग मीनिंग्स की स्टडी करते हैं। जो वर्ड्स के मीनिंग आपने बनाए हैं, जो वर्ड्स आपने बनाए हैं, उनके मीनिंग्स क्या हैं, उनको स्टडी करते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो आप लोग देख सकते हैं कि अम, जैसे एक वर्ड है, एग्जांपल मैं आपको दे रही हूँ, अ ग्रीन लाइट। अब ग्रीन लाइट का क्या मतलब है, जब हम सिग्नल पे ग्रीन लाइट देखते हैं कि इट्स मीन कि गो इंडिकेशन है, इसकी इंडिकेशन क्या है, गो, कि आप चल पड़ो अब, ठीक है। इस तरह से जो आपके वर्ड्स हैं उनके जो मीनिंग है उनको आपने डिटेल्ड में स्टडी करना है बेसिकली सेमेंटिक्स में, ठीक है। उसके बाद पैराडिक पैराग्मेटिक्स। पैराग्मेटिक्स का मीन्स क्या है वो आपको मैं बताती हूँ। पैराग्मेटिक्स का मतलब है कि when a sign that is present is seen as contrasting with other sign. आपका जो एक वर्ड आपने यूज़ किया, एक साइन आपने यूज़ किया, उसको आपने सेकंड सेंटेंस में भी यूज़ किया, तो वो जो फर्स्ट आपने वर्ड, जैसे लाइक आप कहते हैं Iqra is a good girl, ठीक है। अब आपने Iqra is a good girl एक दफ़ा आपने उसका नाम या यूज़ कर लिया, सेकंड सेंटेंस में आप कहते हैं शी इज़ ऑल्सो ब्यूटीफुल, ठीक है। तो आपने नेक्स्ट लाइन में, नेक्स्ट सेंटेंस में शी इकरा को चेंज कर दिया है शी में, तो ये जो इकरा है और शी है वो बेसिकली आपका पैराग्मेटिक्स है, ठीक है। इस तरह से आप अपने लैंग्वेज को शॉर्ट करते हैं, अपने लैंग्वेज में आप पैराग्मेटिक्स को यूज़ करते हैं।
सिंटैक्स। अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ रहे हैं सिंटैक्स। सिंटैक्स की सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। Syntax is a way in which words are arranged to show relationship of meaning within a sentence. इसमें आपकी जो है अरेंजमेंट आती है, जो वर्ड्स को आप अरेंज करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं और फिर एक रिलेशनशिप शो करते हैं कि एक सेंट एक वर्ड जो है वो दूसरे वर्ड के साथ उसका रिलेशनशिप क्या है, तो उसमें हम लोग सिंटैक्स उसको कहते हैं। ठीक है, इसमें जो है आपका सब्जेक्ट आता है, वर्ब आता है, एडवर्ब आता है, ऑब्जेक्टिव आता है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप लाइन बाय लाइन करते हैं। अब आप ऑब्जेक्ट को जो है वो उठा के आप सब्जेक्ट की जगह पे तो नहीं ला सकते, ठीक है, या फिर एडवर्ब को आप ऑब्जेक्ट तो नहीं कह सकते। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं आप वर्ड्स को और उनका रिलेशन बता रहे हैं आपस में, वो बेसिकली सिंटैक्स है। लेसन नंबर फोर है introduction to English language. What is English and importance of English language. English क्या है? इंग्लिश एक ज़ुबान है, एक लैंग्वेज है जो आजकल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गई है हर किसी के लिए, चाहे वो इंसान जो है वो विलेज लाइफ से बिलोंग करता है या फिर वो आ, किसी भी कंट्री से, किसी भी सिटी से करता है, रिलेट करता है, तो वो जो है वो रहता है किसी भी कंट्री में, तो उसके लिए इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई। इवन के अगर चाइनीज़ लोग हैं, उनकी जो लैंग्वेज है वो चाइनीज़ है, ठीक है, तो वो लोग जो हैं वो अगर ट्रैवल करके अमेरिका में जाते हैं तो उनके लिए अपनी लैंग्वेज जो है वो इन्फीरियर होगी, ठीक है, कि उन उसका कोई मतलब ही नहीं है उनकी चाइनीज़ लैंग्वेज का, ना उसको कोई अंडरस्टैंड कर सकता है, ना उसको कोई इम्पोर्टेंट समझता है। तो इसके लिए उनको जो है वो इंग्लिश को अडॉप्ट करना पड़ता है, उनकी लैंग्वेज को जिस भी कंट्री में वो जा रहे हैं तो उनको इंग्लिश को सीखना पड़ता है और फिर उसको जो है वो यूज़ करना पड़ता है। तो वो अपनी लैंग्वेज को इस तरह से वो इन्फीरियर समझते हैं और जो लैंग्वेज है वो सुपीरियर हो चुकी है हमारे टुडेज़ लाइफ में, कि हम लोगों को इतनी इम्पोर्टेंट हो गई है कि इसके बगैर तो ऐसा लगता है कि हम सर्वाइव ही नहीं कर सकते। हर दूसरा बंदा जिसके पास हम बैठे हैं वो अपनी उर्दू लैंग्वेज को छोड़ के, अपनी पंजाबी लैंग्वेज को छोड़ के, ठीक है, वो चाह रहा है कि मैं इंग्लिश सीखूँ, ठीक है, मुझे इंग्लिश आती हो। हर पर्सन जो है अपने बेबीज़ को, अपने बच्चों को जो है वो इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेज रहे हैं ताकि उनको जो है वो इंग्लिश बोलनी आ जाए, ठीक है। इस तरह के स्कूल्स को चूज़ कर लेते हैं लोग जिनमें इंग्लिश बोली जाती है हमारे पाकिस्तान में, ठीक है। अगर हम लोग बाहर भी जाते हैं तो यहाँ पे भी यही सीन है कि हम लोगों को इम्पोर्टेंट है, इतनी इम्पोर्टेंट है कि हम लोगों को उसको सीखनी है। तो इम्पोर्टेंस भी इसमें मैंने आपको बता दी है कि कितनी इम्पोर्टेंस है उसकी, और इंग्लिश भी मैंने बता दी है कि वो एक ज़ुबान है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी।
अब इंग्लिश हुज़ लैंग्वेज, अब यहाँ पे यही है बेसिकली कि लैंग्वेज जो है वो हर एक पर्सन के लिए, हर एक स्पीकर के लिए जो है वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। उसको कोई भी इंसान बोल सकता है, उसको कोई भी इंसान सीख सकता है, ठीक है। ये नहीं है कि बस जो अमेरिका में रहते हैं या कनाडा में रहते हैं वही लोग इंग्लिश बोल सकते हैं, नहीं। आप यहाँ पे जैसे हमारी बेस्ट एग्जांपल ये है कि हमारे पाकिस्तान में इंग्लिश को कितना इम्पोर्टेंट समझा जाता है, एज़ you all know, ठीक है। Significance of English language in Pakistani context. अब यहाँ पे एक टॉपिक ही बना दिया है कि इम्पोर्टेंस क्या है इंग्लिश लैंग्वेज की पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में, पाकिस्तानी कल्चर में क्या इम्पोर्टेंस है। हम लोग जो है यही इम्पोर्टेंस है, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि हम लोगों ने अपने जो बच्चों को इंग्लिश मीडियम में भेजना शुरू कर दिया, ठीक है। इंग्लिश को इतना इम्पोर्टेंट समझ लिया है कि जैसे हमारी कोई और लैंग्वेज, हमारी जो कौमी ज़ुबान है उसको भूल गए हैं लोग, ठीक है। उसको छोड़ के, उसको भूल के, उसको फिनिश कर दिया लोगों ने और इंग्लिश लैंग्वेज को चूज़ कर लिया है कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो इतनी इम्पोर्टेंट कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आप सबको पता होगा कि इंग्लिश लैंग्वेज का क्या इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में। लेसन नंबर फाइव है importance of history of English language, how to study the history of a language, some samples. अब यहाँ पे जो है वो हम लोगों ने देखना है कि हम किस तरह से हिस्ट्री ऑफ अ लैंग्वेज को स्टडी करते हैं, कैसे कर रहे हैं हम। तो लैंग्वेज जो है वो कह रहे हैं कि इनहेरिटेड है। हम लोगों, हम जब पैदा होते हैं, एक न्यू बॉर्न बेबी होता है, तो उसके सामने जब आपके फैमिली मेम्बर्स बात करते हैं, उसके साथ जो है वो कम्युनिकेशन करते हैं, उसको हंसाते हैं, ठीक है, उसको अपने एक्सप्रेशंस शो करते हैं, तो वो आपके एक्सप्रेशंस को देख के, आपकी लैंग्वेज को देख के आपकी बात समझता है, ठीक है। तो ये एक लैंग्वेज जो है वो इनहेरिटेड होती है हमारे अंदर, ठीक है। और वो यहाँ पे कह रहे हैं कि जो जैसे लैंग्वेज है, इंग्लिश है, सॉरी इंग्लिश लैंग्वेज है जैसे, या फिर चाइनीज़ लैंग्वेज है, या फिर ब्रिटिश इंग्लिश है, अमेरिकन इंग्लिश है, ठीक है, कुछ भी लैंग्वेज है, हम लोग उसको जो चीज़ हम सीखते हैं उसको हम लोग जो है वो जैसे इंग्लिश लैंग्वेज है उसको वो हमारी इनहेरिटेड नहीं है, हमको हमें उसे सीखनी पड़ती है, ठीक है, उसको लर्न करना पड़ता है और उसके बाद उसको यूज़ करना पड़ता है। तो यहाँ पे एग्जांपल उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज की दी है कि किस तरह से हम इंग्लिश लैंग्वेज को जो है वो सीखते हैं, लर्न करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं और फिर उसको अप्लाई करते हैं, उसको यूज़ करते हैं। Are periods in the history of English language fixed. अब यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज के जो पीरियड्स थे, तीन तरह के इसके पीरियड्स रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज के, ओल्ड पीरियड है, फिर मिडीवल पीरियड है, फिर मॉडर्न पीरियड है। तो ये तीन जो पीरियड्स हैं वो फिक्स्ड हैं। ओल्ड पीरियड में जो इंग्लिश थी, जो लैंग्वेज थी, वो हमारी ऑब्वियसली डिफरेंट थी। जो हमारी मॉडर्न में मिडीवल पीरियड में हमारी जो लैंग्वेज थी, हमारी इंग्लिश थी, वो डिफरेंट थी। और जो हमारे मॉडर्न टाइम में हमारी जो इंग्लिश है, वो लैंग्वेज है, वो हमारी डिफरेंट है। कुछ वर्ड्स को हम लोगों ने नए इन्वेंट किए हैं, कुछ वर्ड्स जो हैं वो हम लोगों ने फिनिश कर लिए हैं। तो इसमें बेसिकली उन्होंने ओल्ड इंग्लिश पीरियड्स को डिस्कस किया है कि एंग्लो सैक्सन्स का पीरियड्स था, ठीक है, जो जो भी इसमें राइटर्स रहे हैं, जो जो भी जो इम्पोर्टेंट फिगर्स हैं, उनको यहाँ पे बेसिकली उन्होंने डिस्कस किया है। लेसन नंबर सिक्स है types and possibilities of language in changes in English language. Language is always changing, evolving and adapting to the needs of its users. Language जो है जिस तरह से लोगों को, यूज़र्स को इसकी ज़रूरत होती है, वो उसके अकॉर्डिंगली चेंज हो जाती है, ट्रांसफॉर्म हो जाती है। Why does language change? अब लैंग्वेज जो है वो चेंज क्यों होती है? There are several reasons, इसके सेवरल रीजंस हैं। फर्स्ट है कि जब आपकी नीड्स होती हैं, स्पीकर जो है वो एक स्पीकर जो है वो डिफरेंट कल्चर का है, डिफरेंट कंट्री का है और आप जो हैं वो डिफरेंट कंट्री का है, तो आपको जो है वो उसकी लैंग्वेज जो है चेंज होती है, ठीक है, और आपको वो लैंग्वेज जो है वो लर्न करनी पड़ती है, अडॉप्ट करनी पड़ती है, सीखनी पड़ती है, ठीक है। अब आप लैंग्वेज जो है वो न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से भी लैंग्वेज जो है वो चेंज होती है। जैसे जैसे टाइम चेंज होता है, टेक्नोलॉजीज़ आ जाती हैं, तो हम लोगों का क्या होता है कि हम लोग लैंग्वेज को चेंज कर देते हैं। न्यू प्रोडक्ट आ जाती हैं तो हम लैंग्वेज को चेंज कर देते हैं। न्यू एक्सपीरियंस आ जाता है हमें किसी चीज़ का तो हम लोग लैंग्वेज को जो है वो चेंज कर देते हैं। For example cell phone, text message, email, personal computer, robot, तो यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल्स दी हैं इसकी। साइक्रॉनिक चेंजेस इन लैंग्वेज। अब यहाँ पे साइक्रॉनिक एंड डायक्रॉनिक लिंग्विस्टिक्स का जो है वो डिफरेंस बताया है कि साइक्रॉनिक्स कहते हैं the branch of linguistics that analyzes the structure of a language or language as static at a given point in their history, ठीक है। और डायक्रॉनिक क्या किसको कहते हैं? The branch of linguistics that study language through different periods in history. तो यहाँ पे जो है वो आपने डिफरेंस इसका देख लेना है दोनों का, साइनक्रॉनिक एंड डायक्रॉनिक का। National and international context to exemplify synchronic changes. अब यहाँ पे जो है उन्होंने बताया है कि हमारी जो लैंग्वेज है वो नेशनल लैंग्वेज कौन सी है और इंटरनेशनल लैंग्वेज कौन सी है। आपको एग्जांपल्स दी हैं कि आप जिस तरह से हमारी नेशनल लैंग्वेज जो है वो उर्दू है और जो हमारी इंटरनेशनल लैंग्वेज है वो हमारी इंग्लिश है। तो हम लोगों को इसमें इस चीज़ की एग्जांपल दी है कि किस तरह से वो जो है वो साइक्रोनिक चेंजेस के थ्रू चेंज हो गई है, एग्जांपल दी है उन्होंने। तो आज जो है हम लोगों ने वन टू सिक्स लेसन्स जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, आई होप कि आपको समझ आए होंगे। ए टू ज़ी सारी बातें आपको समझ आई होंगी। अगर आपको समझ नहीं आई हैं तो आप उसको जो है वो स्लो करके वीडियो को देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर्स के साथ। अल्लाह हाफिज़।